हाँ रुफीक्स सैमसंग एसेवेंटी एस नमस्कार दोस्तों सुवागर अब सभी का तिकिराच यूट्यूब चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है अपने सैमसंग के इस डिवाइस पर आप एप इंस्टॉल प्रॉब्लम सॉल्फ कैसे कर सकते हैं अगर दोस्तों आपको एप को इंस्टॉल करना चाहते हैं लेकिन आप इंस्टॉल नहीं कर पा रहे तो उसके दोस्तों यह पर कई सारी प्रॉब्लम्स हो सकते हैं ठीक है आपके डिवाइस इस तो रेश फूल हो सकते हैं सारे सारा आपके जो डिव से इंस्टॉल करना चाहरा है उस में बग प्रॉब्लम है तो भी आपको प्रॉब्लम हो सकते हैं ठीक है तो यह सारे सॉलुशन्स आपको इस वीडियो पर मिल जाएगा तो वीडियो के सारां तक बने रहे हैं सारे साथ अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं कर सकते हैं चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं तो यहां पर दोस्तों आपको सबसे पहले करना क्या होगा अगर आपको यह प्रॉब्लम आ रहा है तो आप चेक करें आपके डिवाइस स्टॉरेज फूल है या फिर कितना कॉन्जिम हो गया है ठीक है तो आपके जो इस स्टॉरेज जो है वह खाली कर दीजिए उसके बाद दोस्तों आप यहां पर इंस्टॉल कर सकते हैं अगर आपके मुबाइल पर अप्लिकेशन्स है जो कि आपने इंस्टॉल कर रखा है तो उनको आप अनिस्टॉल कर सकते हैं ठीक है डिवाइस खेश उन सब को भी आप क्ल ब्रॉजर से कोई वेब साइट से आप इंस्टॉल करना चाहरा है एप को लेकिन हो नहीं पा रहा है तो उसके लिए दोस्तों आप सेटिंग पर जाए और यहां पर आपको मिलेगा एक ऑप्षिन बायो मेट्रिक्स का ठीक है बायो मेट्रिक्स सेकर्विटी इंस्टॉल अन unknown Apps ठीक है उसके बाद दोस्तों आप यहां पर क्या कीज़ेगा और दुबारा से रिंच्टॉल करने की कोशिश करें हो जाएगा प्रॉब्रम फीक्स है प्रोब्लेम सब्सक्राइब अगर भी सष्की सर्वेश पर क्लिक किई और मेंच इस तोरेच पर जाके इसका जो डेटा है दोस्तों तो उसको clean up कर दीजिए ठीक है ओके करके आपको clean up करना है और उसके बाद बेक करें Google Play Store में जाए यहाँ पर आपको दुबारा से से सेम प्रोसेस इस तोरेज पर जाना है clear data क्लियर करना है एंड इसके जो permission से उनको को allow कर दीजिए और उसके बाद device को restart करते हुए internet connection को enable करें और उसके बाद चेक करके देखें आपके जो issue है आपके जो problem है definitely इतना में fix हो जाएगा ठीक है दोस्तों यहाँ पर अगर आपको आभी भी problem आते हैं तो आप आप दोस्तों अपने जो यहाँ पर gmail का account होते ठीक है जिससे आप प्लेश्टोर को create करते हैं या फिर प्लेश्टोर में login करके रखते तो आपको वह gmail account या फिर आपके जो Google account है उसको remove करके react करकी देखने तो उससे भी आपका काम बन जाएगा सारे सार आपके डिवाइस आपडेट नहीं है तो डिवाइस आपडेट जरू से कर लेना ठीक है तो इस तरीके से जाके आपका problem fix हो जाएगा उमीद करते दोस्तों आपको यह वीडियो पसंदे होगा thanks for watching